Hey everyone, welcome back to Poonam Pahadi channel. और आज हम बनाएंगे बिस्किट। इसके लिए मैं लेके आई हूँ चोकोला का कुकी मिक्स। आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा और इसको कैसे बनाना है इस पर सारी रेसिपी मेंशन की हुई है। तो अब इसके हिसाब से सबसे पहले हमने लेना है बटर और ये कुकी मिक्स को बटर के साथ हमने मिक्स कर देना है। अभी मुझे थोड़ा ये बटर कम लग रहा था, थोड़ा सा बटर मैं और ले रही हूँ और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है बट धीरे धीरे ये अच्छे से मिक्स हो जाता है। और इसमें जो अगला इंग्रेडिएंट जाएगा वो जाएगा मिल्क। इसमें दो ही चीज़ें हम ऐड करेंगे, बटर और मिल्क। बट मिल्क को आपने उस हिसाब से लेना है कि आपका एकदम से गीला ना हो जाए, जितना आपको ज़रूरत लगती है उस हिसाब से लेना है। अब ये विस्क के साथ इसको मिक्स करने का बहुत ही ख़राब आइडिया है क्योंकि ये इसमें सारा फंस रहा था अंदर। तो या तो आपके पास इलेक्ट्रिक विस्क होना चाहिए या फिर आप किसी भी आ, आपके पास कोई सॉलिड सा स्पून हो, जो भी आपको लगता है कि अच्छे से मिक्स कर देगा उससे आप इसको अच्छे से मिक्स कर दें। अभी मेरे पास मिक्स हो चुका है तो अब इसको मैं गोल गोल करके ये मैंने लिया है अपम मेकर। आप इसको प्लेट के ऊपर रख के भी बना सकते हो। आ, मैं ये पहली बार अपम में ट्राई कर रही हूँ तो मुझे चेक भी करना था कि कैसे बनते हैं। तो ये ठीक बन गए थे, इसीलिए मैं आपसे ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो ये मैं सारे इसमें अपम मेकर में डाल रही हूँ। आपने इसकी जो गोलियाँ आप बना रहे हो ये बिल्कुल छोटी बनानी है, इसको ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है क्योंकि ये फूल कर अभी डबल साइज में हो जाएंगे। तो ऐसे ही मैंने पूरा अपम मेकर में भर दिया है। और अब इसमें आप चाहो तो स्पून से थोड़ा एक डिज़ाइन भी दे सकते हो, बट बनने के बाद ये इतना हमें शो नहीं होगा इस पर। अब हमने क्या करना है कि गैस पे तवा रख के उसके ऊपर हमने अपम मेकर को रखना है। आप डायरेक्टली इसको फ्लेम के ऊपर ना रखें क्योंकि ये जल सकते हैं। तो इसको तवे के ऊपर रखने का भी आइडिया बहुत अच्छा है। अब ये कम से कम 10 से 15 मिनट बाद मैं चेक कर रही हूँ तो ये काफ़ी बहुत प्यारा कलर आया है, बिल्कुल ब्राउन सा कलर। तो ये साइड से काफ़ी अच्छे से सिक चुके हैं और पलट के मैं इसको ज़्यादा देर नहीं, इसको कम से कम 5 से 7 मिनट बस मैं लो फ्लेम पे सेकूँगी इसको।
आप तवे के ऊपर प्लेट भी रख सकते हो या अवन में भी आप इसको बना सकते हो। तो मैं इसको आपको तवे पे बनाना बता रही हूँ। थोड़ी देर के बाद मैंने चेक किया तो मुझे ठीक लगा, दोनों साइड से सिक चुके हैं अच्छे से। तो अब इसको निकालते हैं। बाकी बचे हुए भी इसी में हम बनाएंगे। अब इसको ट्राई कर लेते हैं। तो ये काफ़ी टेस्टी बने थे। Thanks for watching guys.